हेलो जी, क्या हालचाल? सब बढ़िया, सब मजे में। चलिए तो बच्चों स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो जैसा कि आप देख रहे हो आज हम लोग रासायनिक संयोजन के नियम पढ़ने वाले हैं। तो ये चार पांच नियम है। तो ऑलरेडी देखो ये नियम मैं लिख के ले आया ताकि मुझे ज़्यादा लिखना नहीं पड़े और कोई बड़ी बात नहीं थी, है ना। बाकी मैं समझा पूरा दूंगा। तो आज हम पढ़ने वाले हैं रासायनिक संयोजन के नियम, ठीक है। डिटेल में आज हम बात करने वाले हैं इनकी। रासायनिक रासायनिक संयोजन के नियम। भाई कौन कौन से नियम से एक रिएक्शन पूरी होती है, बस इतनी सी बात है, ठीक है ना। चलिए भाई, तो सबसे पहला नियम पढ़ेंगे, law of mass of conservation, ऊर्जा संरक्षण का नियम, जिसके आधार पर इस नियम को बनाया गया। ऊर्जा सीधा लिख देता हूं, हटाता हूं मैं इसको। देखो जैसे ऊर्जा में नहीं बोलते हम लोग, एनर्जी में नहीं बोलते ना, तो आप एनर्जी को क्रिएट कर सकते हो ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हो। वैसे ही केमिकल रिएक्शन के अंदर, एक रासायनिक अभिक्रिया के अंदर ना तो आप जो मास और द्रव्यमान होता है ना तो उसको उत्पन्न कर सकते हो ना ही नष्ट कर सकते हो, ठीक है ना। सेम बात इसमें उसी के आधार पर बोल दी गई। तो द्रव्यमान संरक्षण का नियम बोला गया इसको, द्रव्यमान संरक्षण का नियम, द्रव्यमान संरक्षण का नियम बोला गया, ठीक है भाई। सबसे पहला नियम है ये, देखो कांस्टेंट कंपोजिशन, निश्चित अनुपात का नियम। ये नियम तो सबसे प्यारा नियम लगता है मुझे, हाँ कोई नियम ही नहीं है, सच में सबसे प्यारा नियम है ये। ये नियम पता क्या बोलता है, ये रूल क्या बोलता है, जैसे वाटर है, अब वाटर में H कितनी होती है टू, O कितनी होती है वन, टू रेशो वन। इसका मतलब वाटर को किसी भी मेथड से बना लो, किसी भी विधि से बना लो, वाटर का रेशो कभी चेंज नहीं होगा। चाहे मैं सी वाटर ले लूं, चाहे मैं रिवर वाटर ले लूं, चाहे मैं पॉन्ड वाटर ले लूं, चाहे मैं कोई सा भी वाटर ले लूं, कोई सा भी एक्स वाई जेड, चाहे मैं लेबोरेटरी में बना लूं वाटर, वो हमेशा टू रेशो वन में होगा। ये वही रूल है, निश्चित अनुपात का नियम, ठीक है, लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन या कांस्टेंट कंपोजिशन। ये है गुणित अनुपात का नियम। ये नियम थोड़ा सा पढ़ने लायक है, करेंगे डिस्कस अभी थोड़ी देर में इसके बारे में। गुणित अनुपात का नियम, ठीक है।
ये अवागेद्रो नियम है, ये गैसीय आयतन का नियम है, ठीक है ना। इसमें कुछ ज्यादा पढ़ने, इन तीनों नियम में देखा जाए ना, सभी नियमों में सबसे जो पढ़ने वाला रूल है वो यही है, मल्टीपल प्रोपोर्शन। बाकी सब आसान आसान डेफिनेशन है, ठीक है ना। गैसीय आयतन का नियम, ओके। ये सारे रूल आज हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। इसके बाद अपना एक छोटा सा टॉपिक बचा रहेगा, stoichiometry रिलेशन, फिर खत्म चैप्टर है कि सब फाइनली चैप्टर खत्म ही होने वाला है। देखो इस चैप्टर को मैंने आपको इस तरीके से पढ़ाया है ना कि आपके छोटे से छोटा सवाल बन जाए, चाहे आप कैसा भी क्वेश्चन कर रहे हो। हाँ, और एक मोल फ्रैक्शन नाम का टॉपिक है जो सबसे एंड में अपन ले लेंगे, ठीक है ना, क्योंकि वो बीच में मुझसे मिस हो गया था जब मैं आपको पढ़ा रहा था ना सांद्रता की इकाइयाँ, मोल कंसंट्रेशन, तो उसमें मोल फ्रैक्शन, मोल भिन्न, वो मोल प्रभाज नाम का टॉपिक मिस हो गया था, तो उसको इस टॉपिक के बाद हम देख लेंगे, ठीक है। चलिए तो एक बार आप इसको देखो, फिर आगे डिस्कस करते हैं, हो जाएगा आराम से, ठीक है, ओके सर। चलिए बच्चों, तो सबसे पहला रूल क्या है, लॉ ऑफ मास कंजर्वेशन का लॉ है, द्रव्यमान संरक्षण का नियम है। अब ये नियम क्या बोलता है, ये नियम बोलता है कि आप किसी रासायनिक अभिक्रिया में, किसी केमिकल रिएक्शन में मास को ना तो आप क्रिएट कर सकते हो ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हो। वो जितना उसके अंदर है वो रिएक्टेंट में भी उतना ही रहेगा, प्रोडक्ट में भी उसका नंबर उतना ही रहने वाला है। जैसे देखो एक एग्जाम्पल से समझते हैं, ठीक है, एग्जाम्पल से समझते हैं, पहले इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं, पहले इंग्लिश मीडियम वाले फिर हिंदी मीडियम वाले बच्चे देख लेना, ठीक है ना। देखो बच्चों, इसको लेवोजियर ने दिया था, ध्यान रखना। उसको टेस्ट किसने किया था, ये बड़ा एग्जाम में आता है, टेस्टेड बाय लैंडोल्ट। तो टेस्ट किया था लैंडोल्ट ने, ठीक है ना। और ये है law of mass conservation, mass conservation का ये लॉ है। क्या लॉ बोलता है ये? ये लॉ बोलता है कि मान लो अगर कोई केमिकल रिएक्शन मेरे पास में है तो उस केमिकल रिएक्शन के अंदर जो भी मास है, ना तो मैं उसे क्रिएट कर सकता हूं, ना ही मैं उसको डिस्ट्रॉय कर सकता हूं, ना तो मैं उसे बना सकता हूं, ना ही मैं उसे खत्म कर सकता हूं, ठीक है भाई। बस मैं क्या कर सकता हूं, उसको रिएक्टेंट से प्रोडक्ट के साइड या प्रोडक्ट से रिएक्टेंट के साइड में कन्वर्जन हो सकता है, बस। और जब ये काम करोगे तो क्या होने वाला है, तो देखो according to this law mass can neither be created or nor be destroyed in a balanced chemical reaction or physical reaction, but one form is changed in another form is called law of mass conservation. जैसे ऊर्जा का संरक्षण नियम पढ़ते हैं, अरे पढ़ते हो ना आप लोग, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, उष्मागतिकी का प्रथम नियम, उसके अंदर हम ऊर्जा के, के लिए बात बोलते हैं कि ना तो एनर्जी को, ऊर्जा को ना तो आप क्रिएट कर सकते हो ना ही आप डिस्ट्रॉय कर सकते हो, बस को एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो। तो क्या बोलेंगे, इस नियम के अनुसार क्या बोल सकते हैं? इस नियम के अनुसार एक रासायनिक अभिक्रिया में, एक संतुलित रासायनिक अभिक्रिया में, एक संतुलित, एक संतुलित रासायनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान को न तो उत्पन्न किया जा सकता है न ही नष्ट, केवल एक रूप से दूसरे रूप में बदला जा सकता है। ये भी लिख के लिया था मुझे हिंदी में भी, बदला जा सकता है। एग्जाम्पल समझो, एग्जाम्पल समझो। जैसे मान लो बच्चों मैंने एक रिएक्शन करवाई N two plus three H two और इससे मैंने बना लिया टू एन एस थ्री। ये एक बैलेंस रिएक्शन है, ठीक है भाई। अब देखो इस रिएक्शन की अगर मैं बात करूं तो मैं मास को कैलकुलेट करता हूं। यहां पर कितना मास अगर आप मुझे बता सकते हो क्या? बिल्कुल सर, यहाँ है फोर्टीन प्लस फोर्टीन, कितना हो गया बच्चों यहाँ पे ट्वेंटी एट। यहाँ मास कितना है? ट्वेंटी एट मास है। यहाँ हम किसकी बात कर रहे हैं? मास की। यहाँ देखो कितनी हाइड्रोजन है, सिक्स, सिक्स इंटू वन सिक्स। तो इधर की तरफ आपने टोटल कितना मास निकाला? टोटल निकाला आपने थर्टी फोर ग्राम। भाई जीएमएम में ग्राम मोलिकुलर मास में तो थर्टी फोर ग्राम मैंने बोल दिया। इधर आ जाओ, अगर इधर आप नोटिस कर रहे हो तो नाइट्रोजन है, देखो ये तो पहले हो गया दो, फिर ये सत्रह प्लस तीन, रुकना सॉरी, फोर्टीन प्लस थ्री कितना आ गया? दो इंटू सेवनटीन, ये भी कितना आ गया? थर्टी फोर ग्राम।
मतलब अगर आप दोनों तरफ देख रहे हो तो दोनों तरफ 34 ग्राम 34 ग्राम दिया हुआ है। मतलब आप देख लो अगर एक ये बैलेंस रिएक्शन है तो जितना मास इधर होगा उतना ही मास इधर होगा, अपनी मर्जी से कम ज्यादा नहीं हो सकता अगर ये एक बैलेंस रिएक्शन है, संतुलित अभिक्रिया है, ठीक है, जो मैं आपको नेक्स्ट टॉपिक में सिखा दूँगा, ठीक है। देख लो दो नाइट्रोजन, दो नाइट्रोजन, छह हाइड्रोजन, छह हाइड्रोजन, क्लियर है। एक एग्जाम्पल और देखो, तो कुल मिला के बड़ी सिंपल सी कहानी है यार, बड़ी सिंपल सी कहानी है कि इधर का मास और इधर का मास हमेशा क्या होना चाहिए भैया, बराबर होना चाहिए, बस बात खत्म। इतनी सी बात है, उतनी सी कहानी है, ठीक है। चलो जैसे देखो एक रिएक्शन और करते हैं, H two plus C L two, और उससे मैंने क्या बना दिया, टू एच सी एल, ठीक है। अगर मैंने ये बनाया तो इधर का मास कैलकुलेट करो एक बार जल्दी से, देखो कितना इधर one into two, two gram, इधर टू ग्राम है, इधर देखो thirty five point five into two, समझ गए। तो बताओ इधर कितना आ जाएगा ये सेवेंटी वन ग्राम। अरे क्लियर है क्या, समझ गए ना, ठीक है, ठीक है सर। इधर आ जाओ, तो इधर भी तो वही हो गया, टू इंटू ये हो गया आपका thirty six point five into, ये भी तो कितना आएगा, ये टोटल यहाँ पर आ जाएगा। अच्छा अगर आप कैलकुलेट कर रहे हो तो ये आ गया छः। देखो अब यहाँ पे अगर आप कैलकुलेट करोगे तो ये है कितने ग्राम, दो ग्राम है, ये कितना है पैंतीस पॉइंट पाँच दो बार, तो ये ऑलमोस्ट आया सेवेंटी थ्री ग्राम। क्या बात समझ में आ रही है क्या, कर लोगे आराम से, ठीक है। तो यहाँ पर भी कितना आना चाहिए, सेवेंटी थ्री ग्राम। देखो आ रहा है क्या, बिल्कुल सर आ रहा है। मतलब इधर का मास इधर का मास क्या हो जाए आपस में बराबर हो जाए, कर लोगे आराम से। बस यही सिंपल सा इक्वेशन है इसकी, ठीक है जी। चलिए तो एक बार आप नोट डाउन कीजिए, फिर हम लोग आगे डिस्कस करते हैं नेक्स्ट। तो ये सारी कहानी जो है इसके लिए आप ध्यान रखने वाले हो, क्या किया गया, कैसे किया गया, ठीक है बच्चों, ओके सर, ठीक है, ध्यान रख लोगे आराम से। क्या कहा था लेवोजियर ने और उसको टेस्ट किसने किया था, लैंडोट ने। तो बड़ी सिंपल सी डेफिनेशन है कि यार आप लोग एक बैलेंस रिएक्शन के अंदर, एक केमिकल रिएक्शन के अंदर जो मास होता है ना तो उसे आप क्रिएट कर सकते हो, देखो मैं क्रिएट नहीं कर सकता अलग से, जो है वही उसी से बन रहा है, नहीं आप उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हो। अगर इधर का थर्टी फोर आया, इधर का अगर थर्ट-, जो जितने ग्राम इधर आया उतने ग्राम इधर आएगा, मतलब आप डिस्ट्रॉय भी नहीं कर पाओगे, जो है रिएक्शन के अंदर ही रहेगा, बस एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो। ये एन टू गैस है, ये एच टू गैस और ये अमोनिया है। क्या बात समझ में आ रही है क्या? ठीक है, ओके सर, क्लियर है, कर लेंगे आराम से, ठीक है। चलिए आगे बात कर ली जाए, अब कर लोगे आराम से। नेक्स्ट लो देखो, देखो जो नेक्स्ट लो है वो भी बड़ा सिंपल सा लो है, कुछ है नहीं उसके अंदर भी, देख लो ध्यान से। देखो ये लो, देखो क्या बोलता है, पहले मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे मान लो वाटर, अभी मैंने आपको समझाया था कि ये जो लो है वो निश्चित अनुपात का नियम है। इस नियम के अनुसार क्या है भैया कि अगर मान लो कोई एक यौगिक है जिसके तत्वों का एक निश्चित अनुपात है, उसके एलिमेंट का एक फिक्स प्रपोर्शन है, एक फिक्स कंपोजिशन है, जैसे वाटर, जैसे CO2, two ratio one में तो वाटर रहता है, हाइड्रोजन टू ऑक्सीजन वन, CO2 में एक कार्बन होती है और दो ऑक्सीजन होती है। अब ये मेथड बोलता है कि आप जो किसी भी मेथड से CO2 water को बना लो, किसी भी मेथड से इस दुनिया में, हमेशा उनका रेशो फिक्स ही रहेगा, है ना। आसान सा कहा था ना। तो क्या बोला, इस नियम के अनुसार, लिख देता हूं मैं, इस नियम के अनुसार इस नियम के अनुसार यौगिक को यौगिक को किसी भी स्रोत से बनाया जाए, किसी भी स्रोत से बना दो, एक्स वाई जेड, किसी भी स्रोत से बना दो, उनके, अब चाहे उनके कंपोनेंट की बात कर लो, उनके अवयव की बात कर लो या वेट की बात कर लो, बनाया जाए, उनके अवयव अवयव या भार में कोई परिवर्तन नहीं आता। जैसे एग्जाम्पल देखो, एक एग्जाम्पल देखो, एक एग्जाम्पल मैं आपको समझा रहा हूं। जैसे एग्जाम्पल देखेंगे, जैसे मैंने लिखा मान लीजिए वाटर, ये रहा H2। अगर आप देख रहे हो तो इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का रेशियो फिक्स है, इसका टू इसका वन। चाहो तो अगर इसके मास की बात कर लो आप, इसका मास यहाँ पर कितना है, टू ग्राम है। ऑक्सीजन कितना होता है, सिक्सटीन होता है। ये किसमें लिखा रहा हूं मैं, ग्राम के अंदर। ये एटम के रेशियो की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है जी, समझ गए ना। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा ये वन रेशियो एट। ये ग्राम का रेशियो किसका है, मतलब वाटर हमेशा वन रेशियो एट ग्राम में रहेगा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के रिलेट करके। अब चाहे मैं इस वाटर को कहीं से भी बना दूं, इस वाटर को मैं कहीं से भी ले आऊं, जैसे मैं इसको ले आया सी वाटर से, समुद्र के जल से, तो अभी वाटर तो एच टू ही रहेगा टू रेशो वन में, चाहे मैं पॉन्ड वाटर ले आऊँ, ठीक है, चाहे मैं रिवर वाटर ले आऊँ, चाहे मैं लेबोरेटरी वाटर बना लूँ, चाहे मैं लेबोरेटरी वाटर, चाहे मैं डिस्टिल वाटर काम में लूँ, टैप वाटर कर दो उसको, टैप वाटर भी कर दो, लेबोरेटरी वाटर भी, टैप मतलब समझते हो नल का पानी, चाहे मैं डिस्टिल वाटर ले लूँ, कैसा भी जल ले लूँ, कैसा भी एक्स वाई जेड, हर एक बार एच टू ओ का रेशो कितना होगा, टू रेशो वन ही रहेगा, वो रेशो चेंज नहीं हो सकता। ये बात कौन बोल रहा है? ये बात ये रूल बोलता है। क्लियर हो गया? ठीक है, चलिए भाई, तो एक बार आप इस लॉ को फटाफट देख लो, कुछ है नहीं लिखा हुआ है। According to this law a compound can be obtained from different source but the ratio of each component remains same. That means it does not depend on the method of its preparation for the source from which it has been obtained. मतलब अगर एक यौगिक है, चाहे उसको किसी भी स्रोत, सोर्स से बनाया हो, किसी भी स्रोत से बनाया हो, तो उसके जो अवयव होते हैं, जो उसके कंपोनेंट्स होते हैं, जो उसका वेट होता है, वो हमेशा फिक्स रहता है, वो उसके मेथड पे डिपेंड नहीं करता, चाहे उसको कहीं से भी बना लो इस दुनिया में। क्या बात समझ में आ गई क्या? ठीक है, चलिए भाई, तो यहाँ तक ये वाली बात आप लोग ध्यान रखना। चलिए रख लोगे ध्यान? ओके सर, ओके सर, कर लेंगे। चलिए बच्चों, कर लेंगे क्या यहाँ तक? ठीक है, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट और भी आसान है। देखो मैंने कहा था ना, यही एक ऐसा लॉ जो आपको थोड़ा बहुत ध्यान रखना है, लॉ ऑफ मल्टीपल प्रोपोर्शन। क्या बोलता है इसको? जॉन डाल्टन ने दिया था, याद है जो एटम की बात करते थे, जॉन डाल्टन। वो देखो ये बड़ी सिंपल सी बात है। मान लो, मान लो, मान लो एक लड़का है, ठीक है, उसने एक से ज्यादा शादियां की, एक लड़का है उसने एक से ज्यादा शादियां की, इसका मतलब ये हो गया, आप इसको शादी से याद कर लो, डबल शादी से, ट्रिपल शादी से। लड़का फिक्स है लेकिन लड़कियां बार बार क्या हो रही है, बदल रही है, या फिर उल्टा बोल दो ताकि लड़कियां बुरा ना मान जाए। एक लड़की है जो कई लड़कों से शादी कर रही है, तो लड़की फिक्स कर दो, लड़के बदल रहे हैं, तो दोनों मेल फीमेल दोनों के लिए बात बोल दी ताकि कोई किसी की भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचे, ठीक है। कहने का मतलब ये कि जब दो एटम आपस में मिलकर एक से ज्यादा कंपाउंड बना रहे हैं, एक से ज्यादा मॉलिक्यूल बना रहे हैं, वापस सुनना, जब दो एटम, दोनों एटम अलग-अलग हैं, ठीक है, एक लड़का एक लड़की, ये आपस में मिलके मॉलिक्यूल बना रहे हैं, लेकिन एक का रेशो फिक्स रहेगा, दूसरा हमेशा चेंज करेगा। लड़का हमेशा फिक्स रहेगा, वो अलग-अलग शादियां करता रहेगा, मतलब लड़के का रेशो क्या हो गया, फिक्स हो गया, लेकिन लड़कियों का रेशो क्या हो रहा है, हमेशा बदलता जा रहा है। भाई एक लड़की का वेट दूसरी लड़की से अलग ही होगा, लेकिन लड़के का वेट हमेशा क्या रहेगा, सेम। मतलब हम बोल सकते हैं ना, according to law of multiple proportion, if two element combine to form more than one compound, when the different mass of one element which combined with fixed ratio of other element bear a simple ratio to another. कुल मिला के, कुल मिला के बच्चों अगर बोला जाए तो इस नियम के अनुसार, इस नियम के अनुसार दो तत्व, दो तत्व जो आपस में मिलकर, जो आपस में मिलकर, दो तत्व जो आपस में मिलकर एक से अधिक या दो से अधिक, तीन से अधिक, एक से अधिक, एक से अधिक यौगिक का निर्माण करते हैं, एक से अधिक यौगिक का निर्माण करते हैं, तो कुल मिला के क्या बोला, दो तत्व होंगे, एक से ज्यादा यौगिक बनाएंगे, करते हैं, तो करने के बाद में क्या होगा, जिनमें, जिनमें एक तत्व का, जिनमें एक तत्व का, एक तत्व का निश्चित निश्चित द्रव्यमान होगा, परंतु दूसरा तत्व सरल अनुपात में होगा, सरल अनुपात में होगा। एग्जाम्पल समझो, मतलब क्या है? देखो बच्चों, मतलब ये है, जैसे मैंने एक एग्जाम्पल लिया, मैं ये मान रहा हूं कि मेरे पास दो तत्व है, कार्बन एक ऑक्सीजन, ठीक है। इन्होंने पहला तत्व बनाया सीओ, तो बताओ बच्चों दूसरा क्या बनाएंगे? CO2, तीसरा क्या बनाएंगे बेटा? CO3 2 minus. कुल मिला के अगर आप चेक कर रहे हो तो देखो कार्बन का मास फिक्स है और ये ऑक्सीजन का मास देख लो, कार्बन का मास कितना है 12, ये कितना है 16, यहाँ कितना है 12, यहाँ कितना है 32, यहाँ कितना है 12, 16, 32, 48। मतलब अगर आप नोटिस कर पा रहे हो और अगर आप देख पा रहे हो तो आपको एक बात समझ में आई होगी कि यार कार्बन का तो रेशो फिक्स ही चल रहा है हमेशा। लेस करके देख लो, आप खुद देख लो कार्बन ऑक्सीजन का रेशो कितना चल रहा है। देखो 4 से डिवाइड कर दो, थ्री रेशो फोर। अगला देखो, अगला देखो, अगला देखो, मैंने इसको फिर से डिवाइड कर दिया 4 से, थ्री रेशो एट। समझ में आ रही है? मैंने इसको फिर 4 से डिवाइड किया, थ्री रेशो, ये कितनी बार जाएगा? ये जाएगा इस रेशो में जाएगा। क्या बात समझ में आ रही है? इसका मतलब क्या हो गया कि CO, CO2 और CO3 2 minus, मतलब CO के बाद CO2 ही बनेगा, बीच में और कोई मॉलिक्यूल नहीं है। CO2 के बाद CO3 बनेगा, बीच में कोई मॉलिक्यूल नहीं है। तो अगर मैं इसमें ऑक्सीजन के रेशो की बात करूं तो कार्बन का रेशो तो आप सभी देख रहे हो, वो तो फिक्स है, कितना है वो 12 12 12, ये तो कट के कितना आ गया, ये तो हमेशा one ratio one ratio one में आ रहा है, तो मैं इसकी तो बात ही नहीं कर रहा हूं। दूसरा वाला हमेशा कैसे रेशो में होना चाहिए? एक सरल अनुपात में, एक सिंपल रेशो में मिलना चाहिए। देख लो मिल रहा है क्या? वो देखो क्या है, 16 32 48, यही तो रेशो है। देख लो भाई, अरे क्लियर है क्या? तो ये कितने रेशो मिला? 16 1 2 3 रेशो में। सामने लिख देता हूं, ज्यादा अच्छा रहेगा। तो ये आपको कौन सा रेशो मिला? 1 रेशो 2 रेशो 3 में। यही तो मैं बोल रहा हूं। क्या यहां तक बात क्लियर है क्या? ये कट गया यहाँ पे।
वन टू थ्री, मतलब एक का रेशो फिक्स रहेगा। देखो एक का रेशो फिक्स है, लेकिन दूसरे का रेशो कैसे बदलेगा भाई? वन के बाद टू ही आएगा, टू के बाद थ्री आएगा, मतलब एक सिंपल रेशो चलेगा। ऐसे नहीं कोई एक के बाद सीधा पाँच आ गया, एक के बाद सीधा दस आ गया, एक के बाद दो या तीन, तीन या चार, चार या पाँच, एक सिंपल रेशो आएगा। ठीक है भाई, चलिए और भी कुछ एग्जाम्पल करते हैं ताकि आपको एक बार आइडिया लग जाए। चलिए कर लोगे आराम से? ओके सर, ओके सर। चलिए पहले आप ये वाला, अरे यार ये क्या हो गया, ओ माय गुडनेस, हमने इतना पढ़ा भाग गया क्या सब? अच्छा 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 अच्छा, यहाँ चला गया, मैं गया कहाँ यार। चलो ये रहा, ये रहा, ये रहा, देख लो, क्लियर है क्या यहाँ तक? कर लोगे आराम से? देखो आराम से, देखो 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 और समझो आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। बस आज के टॉपिक को ढंग से पढ़ के चले जाना। कुल मिला के बात इतनी सी है कि जैसे मान लो मैंने SO2 बनाया तो अगला क्या बनेगा? SO3 ही बनेगा। उससे अगला क्या बनेगा? SO4 ही बनेगा। तो अगला जब बनाओगे तो SO5 ही बनना चाहिए, या S2O करके कुछ बन जाए, ठीक है ना। तो एक सिंपल रेशो में कहानी चलनी चाहिए। एग्जाम्पल देखो, वाह क्या पेन आया, क्या पेज आया इस बार, है बचपन की याद दिला दी इसने तो। आपको तो नहीं दिख रहा होगा ये पेज, मुझे दिख रहा लाइन वाला। चलो देखो एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल देखो। जैसे मान लो बच्चों मैंने लिया SO2, अगला क्या बनेगा? SO3 ही बनेगा। उसके अगला क्या बनेगा? SO4 to minus ही बनेगा। क्या बात समझ में आ रही है क्या? हमेशा यही कहानी होने वाली है। अब आप रेशो चेक कर लो, सल्फर का, ओ का, ये देखो ये हमेशा 32 ही रहा, लेकिन ये कितना रहा देखो, ऑक्सीजन देखो 32 हो गया यहाँ पे, समझ रहे हो, यहाँ 48 हो गया। मतलब ऐसो नहीं बन सकता, ऐसो इसलिए नहीं बनता क्योंकि उसके रेशो में फिर दिक्कत हो जाती है। चलो भाई अगर मैं यहाँ बात करूँ तो 16 32 48 कर लोगे ना, ठीक है ठीक है सर, ठीक है सर, कर लेंगे ही। हम्म, ठीक है ना। चलिए भाई क्या कर लोगे आराम से? तो आप एक बार रेशो निकाल के देख लो फटाफट फटाफट फटाफट, आप रेशो निकाल के देख लो फटाफट, आप रेशो निकाल के। अच्छा अरे मैंने क्या कर दिया, ये देखो, मुझे तो पहले नोबेल प्राइज मिलना चाहिए।
चौसठ होगा ना, सिक्सटीन एट सिक्स, सोलह बत्तीस अड़तालीस चौसठ, हाँ बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। कुल मिलाकर कर लोगे आराम से। तो आप देखो ना सल्फर का रेशियो देखो हमेशा फिक्स है, कितना है thirty two thirty two thirty two. कौन है ये? एस ओ टू। ये कौन है? एस ओ थ्री। ये कौन है? एक काम करता हूँ उधर ही कर लेता हूँ ताकि मैं एक एग्जाम्पल इधर और लिख दूंगा ना। ये लो सल्फर देखो कितना है, किसके अंदर? एस ओ के अंदर, एस ओ टू के अंदर, एस ओ थ्री के अंदर, S O four two minus के अंदर। ठीक है बच्चों, तो चेक कर लो, यहाँ पर सल्फर है आपके thirty two, thirty two, thirty two, हमेशा one ratio one ratio one में ही है। ठीक है, और अगर मैं ऑक्सीजन की बात कर लूँ यहाँ पे, तो ऑक्सीजन का रेशियो देखो यहाँ पे कितना, थर्टी टू, एक सिंपल रेशियो में है क्या दूसरा वाला, देखो चेक करो, बिल्कुल है वन थर्टी टू से कैसे डिवाइड कर रहे हैं हम लोग। चलो सोलह बत्तीस अड़तालीस चौसठ कर लोगे क्या, टू थ्री फोर रेशो में चल, देखो एक सिंपल रेशो में चल रहा है, देखो टू के बाद थ्री आया, थ्री के बाद क्या आया, फोर आया, मतलब हमेशा एक सिंपल रेशो में ही कन्वर्जन होगा। ठीक है, मेरी बात समझ में आ गई क्या सभी को? तो ध्यान रखना, इसको भी नोट डाउन कर लो। और एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ, देखो मुझे बताओ क्या ये सिंपल रेशो में अरेंज कर सकते हो इनको। मैंने एक एग्जांपल दिया जैसे एन टू ओ एन ओ, आपको मुझे बताना है क्या ये एक सिंपल रेशो में अरेंज है या नहीं है। चलो आपको बताना है क्या एन टू के बाद एन ओ ही बनेगा या एन ओ ऊपर आएगा, मतलब सिंपल रेशो निकाल लो सभी का। अरे आपको ये बताना है कि एन टू ओ पहले आएगा या एन ओ पहले आएगा, पहले कौन सा बनेगा। तो बड़ी सिंपल सी कहानी है, आप दूसरे का सिंपल रेशो निकाल दो, जिसका कम आएगा वो पहले बनेगा। जैसे देखो ना टू थ्री फोर में पहले कौन बना, ये वाला सल्फर बना, देखो टू, फिर थ्री, फिर दो ओ वाला बना, फिर तीन ओ वाला बना, फिर चार ओ वाला बना। क्लियर है क्या? चलो करो फटाफट। हो गया, हो गया। अरे आसान कहानी है, आसान कहानी है कि आप सबका रेशियो निकालो यार, पहले इधर नाइट्रोजन लिख दो और इधर ऑक्सीजन लिख दो, खत्म कहानी। देखो अभी निकल जाएगा। नाइट्रोजन कितना है यहाँ पे ट्वेंटी एट, यहाँ पर कितना है फोर्टीन, यहाँ कितना है ट्वेंटी एट, यहाँ कितना है ट्वेंटी एट, यहाँ भी ट्वेंटी एट, यहाँ पे भी ट्वेंटी एट। यहाँ कर लो, ऑक्सीजन कितना है यहाँ पे सोलह, यहाँ पर भी कितना है सोलह है क्या, यहाँ पर भी तो सोलह ही है भाई। ठीक है, यहाँ देखो बत्तीस, यहाँ देखो अड़तालीस, यहाँ देखो चौसठ, समझ गया आगे ना, क्लियर हो रहा है ना? ठीक है, चौसठ और सोलह और जोड़ दो अस्सी। चलो अब आप देखो क्या ये सिंपल रेशियो में आया कि नहीं आया, मैं काट के देखता हूं। देखो देखना, मैं एन रेशियो ओ निकाल रहा हूं। चलो सबसे पहले वाले की बात करते हैं, चलो भाई फटाफट आप एक बार कैलकुलेट करके दिखाओ, क्या ये सिंपल रेशियो में डिवाइड हुआ या नहीं हुआ। सिंपल रेशियो में डिवाइड हो रहा है नहीं हो रहा है। आप इसको टू से लेस करके देख लो, टू से लेस करो कितना आ गया, चौदह आ गया, और इसको टू से लेस करो कितना आ गया, एट आ गया। क्लियर है ना, समझ रहे हो ना? ठीक है, ठीक है सर। तो कुल मिला के अगर देखा जाए तो ये कितना आ गया, आप और लेस कर सकते हो इसको, सेवन रेशो फोर आ सकता है। कितना आ जाएगा ये, सेवन रेशो फोर आ जाएगा, ठीक है ना। तो कर लो ये सेवन रेशो फोर, तो कितना रेशो आया है, सेवन रेशो फोर। अगला वाला निकालो, देखो अगला वाला निकालो, ये कितना है यहाँ पर, फोर्टीन, फोर्टीन है क्या ये, तो उसको डिवाइड कर दो आप टू से, ये भी कितना आ रहा है, ये आ रहा है सेवन रेशो फोर, दोनों सेम रेशो में आ रहे हैं क्या, ये कैसे हो गया? हाँ, लेकिन यहाँ पर देखो ना सिंगल ओ की बात हो रही है, यहाँ पर तो देखा जाए तो दो एन के साथ में एक ऑक्सीजन है, यहाँ पर एक एन के साथ एक ऑक्सीजन है, ठीक है। चलिए बाकी के आपने निकाल के दिखाई मुझे, फटाफट फटाफट निकाल के दिखा दीजिए। चलिए हो गया, निकालो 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 निकालो। ये कितना आएगा, सेवन, आप फोर से करके देख लो, सेवन रेशो एट आ गया, क्लियर है। ये कितना आएगा, सेवन, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका four one one two twelve, कोई दिक्कत नहीं है सर। ये देखो सेवन, ये कितना आ जाएगा यहाँ पे, आ, वन टू सिक्सटीन रेशो आ गया क्या यहाँ पे, सेवन रेशो सिक्सटीन है ना। अरे फोर से कर रहा हूँ मैं, ठीक है ना, आप चाहो जिससे कर लो, आपकी मर्जी हो जिससे कर लो। ये कितना आ जाएगा, टू जीरो। मतलब देखा जाए तो हर बार रेशो देख रहे हो चेंज हो रहा है, क्लियर है। चलो देखो उतारो फटाफट। तो क्या यहाँ तक कहानी आप लोगों को क्लियर हो चुकी है, कर लोगे आराम से, ठीक है। यहाँ थोड़ा ध्यान रखना, दो नाइट्रोजन के साथ में कितनी है, एक ऑक्सीजन है, क्लियर है। दो नाइट्रोजन के साथ में क्या है, एक ऑक्सीजन है, ठीक है। चलिए उतारिए। हाँ बच्चों यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। अरे ये क्या कर दिया हमने, यहाँ क्या कर दिया यार, यहाँ क्या कर दिया हमने, दो से किया सेवन आ गया। अरे यहाँ पे एट करो यार, अभी देखो पाप लगेगा, पाप हमें भी। कितना आ जाएगा यहाँ पर, एट करना ना, दो से किया ना हमने यहाँ पे, देखो ना ये सेवन टाइम और ये एट टाइम, ठीक है। चलिए ऊपर सही है, ऊपर कोई दिक्कत नहीं है, है ना, कर लोगे ना। फोर से किया यहाँ पे तो यहाँ पर सेवन आ गया, यहाँ क्या फोर आ गया। अब सुनो बेटा थोड़ा ध्यान दो, देखा जाए तो एक ओ के साथ दो एन थी, तो इसी को तो हमने यहाँ पे डबल कर दिया, और ये तो आपस में क्या हो चुके हैं, डबल। समझ रहे हो ना? एक तरीके से देखा जाए तो यहाँ पर N2O को ही देखो ना, चलो ले लो N2O को बीच में लेना चाहो तो ले लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है ना। तो कुल मिला के एक के बाद एक इस तरीके से बनते चले जाएंगे, ठीक है। तो यहां पर ध्यान रखना थोड़ा सा रेशो सेम आ गया, सेवन रेशो एट दोनों में सेम आ गया। तो इसी को हमने क्या कर दिया, देखो डबल, तो इसको मत बनाना, अरे यार समझ रहे हो। तो N2O के बाद में क्या बनेगा, NO या N2O2, दोनों सेम ही तो है, क्योंकि दोनों का रेशो यहाँ पर क्या आ रहा है, बिल्कुल सेम आ रहा है। अरे बात क्लियर है क्या? तो देख लो आपने क्या किया, N2O NO ले लो या फिर N2O2 ले लो, एक ही बात है। फिर N2O3 लिया, फिर N2O4 लिया, फिर N2O5 लिया, ठीक है। अब एक बात बताओ, अगर एक के सेंस में निकालो, अगर यहाँ पर अगर आप एक के सेंस में निकाल रहे हो, एक का सेंस समझ रहे हो आप, अगर यहाँ पे एंड जैसे यहाँ पर देख रहे हो, अगर एक एक नाइट्रोजन की बात की जाए, केवल एक नाइट्रोजन की, तो अगर यहाँ पे एक नाइट्रोजन की बात करो आप तो 14, तो उसके अपोजिट में एक ऑक्सीजन, क्लियर है क्या? उसको आप हाफ करना पड़ेगा। तो आप एक सिंपल ध्यान रखो, छोड़ो, आप तो अगर ऐसे भी कर रहे हो तो ऐसे भी कर लो। तो कुल मिला के देख रहे हो यहाँ पे ऑक्सीजन का पार्ट जो है वो कितना है यहाँ पे 4, ठीक है, ये कितना है यहाँ 8, ये कितना है यहाँ पर 12, यहाँ 16, यहाँ कितना है 20। कुल मिला के कितना आ गया ये 1 ratio 2 ratio 3 ratio 4 ratio 5। आप तो सिंपल कर रहे हो, ये लो भैया ओ का रेशो आ चुका है, सिंपल रेशो आ चुका है, खत्म कहानी। आप तो सीधा सीधा ऐसे कर लो, जाने दो, आप सीधा सीधा ऐसे ही कर लेना। क्लियर है क्या? समझ गए? ओके सर, ठीक है। एक तरीका और है करने का, देखा जाए तो क्या तरीका है सर? अगर एक बात बताओ मेरे को यार, अगर मैं यहां पर एक नाइट्रोजन की बात करूं, एक नाइट्रोजन की, सिर्फ एक नाइट्रोजन की, सुनना ध्यान से थोड़ा सा, ठीक है ना, केवल एक नाइट्रोजन की बात कर रहा हूं, तो एक नाइट्रोजन का वेट कितना होता है बच्चों? 14 होता है। सुनते रहना, ठीक है ना, एक नाइट्रोजन की बात कर रहा हूं, तो एक को मैं फिक्स कर दूं तो दो एन के साथ एक ऑक्सीजन है, मतलब 28 के साथ 16 है। तो मुझे बता सकते हो क्या आप, एक 14 के साथ में कितना हो जाएगा सर? ओ कितना हो जाएगा? ओ, ओ कितना हो जाएगा? 8, एक एन के साथ। अब यहां सुनना, अरे मेरी बात समझ में मैंने कैसे किया है? यहां पे आपको मेरी बात समझ में आ गई क्या? यहां मैंने कैसे किया है? अरे यार दो एन के साथ में कितनी ऑक्सीजन है? 16, क्लियर हो गया। तो एक के साथ में कितनी हो जाएगी? 8। चलो आप तो सीधा ही कर लेना, जाने दो, ज्यादा समझाऊंगा ज्यादा दिक्कत हो जाएगी। तो आप तो सिंपल ध्यान रखना कि दूसरे का रेशो हमेशा क्या रहेगा भैया, फिक्स रहेगा, ठीक है। चलिए तो इसको नोट डाउन कर लो, फिर आगे डिस्कस करते हैं। ये थोड़ी कहानी है, इन दोनों कहानियों को आप थोड़ा सा ध्यान रखोगे। ओके जी, ठीक है सर।
चलिए कर लोगे आराम से, आराम से कर लोगे, ठीक है सर, ठीक है सर, आराम से कर लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए बच्चों, तो ये सारी कहानी जो पढ़ाई है, जो बताई है, ध्यान रखना। इसमें आप एक को फिक्स कर सकते हो, नाइट्रोजन को फिक्स कर लो, 14 बना लो, एक नाइट्रोजन के साथ में एक को कितना रहेगा यहाँ पर, तो देख लो 16 था, 8 रहेगा। यहाँ पर कितना रहेगा 16, यहाँ एक एन के साथ कितनी ऑक्सीजन रहेगी, तो दो के साथ 3 है, तो एक के साथ कितनी हो जाएगी, तो देखो यहाँ पे अगर 28 के साथ में कितनी है बच्चों, ये रहा 3 3 3 3, ये रहा 48, तो एक के साथ कितनी हो जाएगी, तो आ, आप 48 बाई टू कर लो या 64 बाई टू कर लो या 80 बाई टू कर लो, आ जाएगा आपका आंसर। ठीक है, चलिए उतार लीजिए। तो इस तरीके से करते हैं सारी कहानी। चलिए बच्चों, तो यहाँ तक सारा क्लियर है, ठीक है। अरे मेरी बात समझ आ गई ना, अगर मैं एक एन को फिक्स कर दूं, एक नाइट्रोजन को फिक्स कर दूं, तो इसके सेंस में आप ऑक्सीजन निकाल सकते हो ना आराम से, देख लो रेशो वही निकलेगा। देखो एक एन का 14 है, अब बताओ दो एन के साथ में एक ऑक्सीजन है, तो दो एन का कितना है 28, एक का कितना है 16, तो एक ऑक्सीजन कितना हो जाएगा 8। क्लियर हो रहा है, क्लियर हो रहा है, समझ पा रहे हो? एक एन का 14 है, दूसरे का 16, तो 16 रहेगा। यहां सुनना, दो एन के साथ मुझे एक एन का निकालना है, दो एन के साथ में तीन ओ है, तो वेट के हिसाब से निकालूंगा तो एक एन का कितना निकल जाएगा, आधा कर दो इसको, तो ये कितना हो जाएगा 24, 48 का आधा करो ये कितना हो जाएगा 24, इसको आधा करो कितना हो जाएगा ये 32, इसको आधा करो कितना हो जाएगा ये 40। ये एन के साथ, एक एन के साथ में ये ऑक्सीजन का वेट है। अगर आप इसको भी कर रहे हो तो भी देखो ना, 1 ratio 2 ratio 3 ratio 4 ratio 5 ratio, देखो आंसर तो सेम ही मिल रहा है। ये मैंने अलग अलग एन के साथ देखा है, ये मैंने एक एन को फिक्स करके देखा कि एक का फिक्स कर लो, बाकी के दूसरे का सेंस क्या होगा, तो ये कहानी है, ठीक है। चलिए बच्चों, तो ध्यान रखना, आगे बढ़ जाएं। ओके सर, लास्ट देखो, gas law of gaseous, gaseous law क्या था, थोड़ी सिंपल सी कहानी है। जैसे अभी आपने सिंपल पढ़ा ना कि सिंपल रेशो में जब गैस आपस में कंबाइंड होगी तो जो उनका प्रोडक्ट बनेगा वो भी सिंपल रेशो ही रहेगा, ये वाली कहानी है। क्या है, गैलुसेक ने इस लॉ को दिया था, गैसीय आयतन का नियम है। हिंदी मीडियम वाले बच्चे ऐसे ही बोल रहा हूं, ऐसे ही लिख देना मेरे साथ साथ, ठीक है ना। गैस आयतन का नियम क्या है, In the gaseous reaction, the reaction are always combined in a simple ratio by volume and, and, and simple ratio from product, which is simple ratio by volume at same temperature and pressure. ये क्या हो गया?
ठीक है, क्या कहानी है सर? तो बच्चों कहानी यह है कि मान लो कोई गैसियस रिएक्शन है, तो ये जब भी आपस में मिलेगी तो हमेशा एक सिंपल रेशियो मिलेंगे। जैसे देखो ना, दोनों रिएक्शन कर रहे हैं गैस रिएक्शन, तो वन रेशियो टू में, थ्री रेशियो टू में, फोर रेशियो टू में, थ्री में, फाइव रेशियो फोर में, वन रेशियो टू में, इस तरीके से आपस में मिलेंगे। ऐसा नहीं होगा कि वन और टेन से मिल रहा है, वन ट्वेंटी से मिल रहा है, एक ले लिया आपने अगला बीस मिल रहा है, ऐसा नहीं होगा। या तो वन रेशो टू में होगा या वन रेशो थ्री में होगा, और इनके वॉल्यूम भी क्या होंगे, एक सिंपल रेशो में ही होंगे। ये कौन सा नियम था? आयतन, गैस लुसेक का आयतन का नियम। तो ये नियम क्या बोलता है? इस नियम के अनुसार जब किसी गैसीय रिएक्शन में अणु जब आपस में मिलते हैं तो वो एक सरल अनुपात में और उनके आयतन भी एक सरल अनुपात में मिलते हैं। जैसे देख लो एन टू से थ्री एस टू जब बना तो एक सरल अनुपात में बना। जैसे देखो एक रिएक्शन और देखो, जैसे मैंने लिखा N two plus O two से क्या बन गया टू एन ओ। तो आप देखो खुद एक सिंपल रेशियो देखो, अगर मैं यहाँ एन टू की बात करूँ तो एक है, ओ टू देखो एक है, तो ये कितना हो गया देखो टू, तो ये कौन सा रेशियो मिला one ratio one ratio two. क्या बात समझ में आ गई? मतलब कोई भी गैसियस रिएक्शन अगर आप कराओगे तो एक सिंपल रेशियो में ही मिलेगा। ये बात किसने समझाई थी? गैलुसेक ने। ठीक है, चलिए लास्ट लास्ट बचा है, देख लो ये क्या बोलते हैं भैया, अवागेद्रो लॉ क्या बोलता है? Equal volume of all gases contain equal number of molecule at same temperature and pressure. ये बोलते हैं कि अगर आयतन समान है, आयतन अगर आपने समान कर दिया तो ध्यान रखना जो इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल हैं वो सेम टेम्परेचर और प्रेशर पर क्या रहेंगे बच्चों, सेम रहने वाले हैं। तो ध्यान रखना equal volume of all gases contain equal number of molecule. तो अगर आपने आयतन को समान कर रखा है तो इनके जो मॉलिक्यूल होंगे वो इक्वल नंबर में मिलेंगे। जैसे एग्जांपल देख लो, एच टू से सी ओ टू कराया, टू एस एल कराया, तो इनका stoichiometry क्या है, समझ गए, ये वन है, ये वन है और ये कितना है बच्चों टू है। इनका वॉल्यूम देखो, ये रहा वन वन वन, क्लियर है। मैं मॉलिक्यूल की बात करता हूं तो आप सभी जानते हो मॉलिक्यूल क्या होता है भाई, AvogadroNumber, तो इसका मॉलिक्यूल कितना हो गया एन, इसका एन, इसका टू एन, क्लियर हो गया। अगर एक एटम की बात करोगे तो आधा आधा कर दो, ये देख लो, ये आधा हो गया, ये आधा हो गया, ये वन हो गया, ठीक है ना। बात समझ में आ गई क्या? तो ध्यान रखना, सिंपल सी कहानी है, सिंपल सी कहानी को ध्यान रख लेना, कुछ है नहीं, बस फॉर्मूला आप इस सिंपल रेशियो ध्यान रखना, फॉर्मूला ध्यान रखना, काम खत्म। ठीक है कि यार ये क्या बोलता है, अगर वॉल्यूम सेम हुआ तो जो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल है वो सेम रखे जाएँगे एक गैसियस रिएक्शन के अंदर। ठीक है बच्चों, तो इसमें जो मैन लो था वो था थर्ड वाला, मैन था मल्टीपल प्रोपोर्शन वाला, वो थोड़ा सा आप ध्यान रख लेना। ठीक है, ओके बच्चों, क्लियर है। तो आज हमने जो जो लो पढ़े वो आपको समझ में आ गए होंगे, और ये वाला भी सबको क्लियर हो चुका है क्या? ठीक है, देख लो ये भी सिंपल रेशियो मिल रहा है एक तरीके से। जो लास्ट वाला लो पड़ा वो गैसेस के लिए था, गैसेस लो क्या बोल रहा था कि एक सिंपल रेशियो मिलना चाहिए, देखो सिंपल रेशियो मिल रहा है।
वॉल्यूम भी कैसा होगा? सिंपल रेशो में ही होगा। मॉलिक्यूल आपने देख ही लिए, कर सकते हो आराम से, ठीक है। चलो सर ठीक है। तो कुल मिला के आज जितना मैंने पढ़ाया, जितना मैंने बताया, उतना आप ध्यान रखना इन तरीकों को। तो आसान आसान तरीके हैं, रेगुलर देखो इस तरीके से पढ़ते रहो, अगर कोई भी दिक्कत आए अपन तो है ही है, ठीक है ना। तो ये वाला जो था, ये वाला, इसमें कंफ्यूज मत होना, एक बार मैं फिर से समझा देता हूँ। जैसे हमने एन टू ओ का पढ़ा था, ये एन ओ का पढ़ा, ये एन टू ओ थ्री का पढ़ा, ये एन टू ओ फोर का पढ़ा और एन टू ओ फाइव। बीच में एन टू ओ टू क्यों नहीं लिखा? क्योंकि वो एन ओ के बराबर ही चल रहा था, याद करो। यहाँ नाइट्रोजन कितना है और यहाँ ऑक्सीजन कितना है, एक बार देखो, ध्यान से देख लो, एक बार वापस से देख लो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो वापस सुनो, अगर यहाँ एन टू की बात करूँ तो ये कितना है ट्वेंटी एट, ये कितना है सिक्सटीन, यहाँ तक सबको क्लियर है। यहाँ पर देखो ये फोर्टीन सिक्सटीन, बाकी सभी में ये ट्वेंटी एट है, ये कितना है अस्सी है। बट बट एक एन की बात करें, कितने? एक एन की बात करें, ओनली वन एन की बात कर रहा हूं, कितने की? एक एन की बात कर रहा हूं। यहां पर तो दो एन का लिखा हुआ है, यहां पर भी एक एन का, यहां दो एन का, दो एन का, दो एन का, तो सभी के साथ दो एन है। या तो एक काम करो, इसको भी दो एन बना के दो टू कर दो, या तो इसे ऐसे कर दो, तब तो आपको कुछ करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, फिर इसको भी डबल कर देना। लेकिन अगर मुझे एक एन के सेंस में निकालना है तो आप खुद दिमाग लगाओ, एक एन के सेंस में ये कौन है? N two O, N O, N two O three, N two O four, N two O five. एक एन के सेंस में निकालूं तो सभी का फोर्टीन फोर्टीन रहेगा, एक एन का तो फोर्टीन फोर्टीन ही रहता है। अब मुझे ओ का निकालना है, अब सुनना ध्यान से, सुनना ध्यान से, दो एन का, दो एन के साथ एक ऑक्सीजन है, अरे पढ़ते हो ना बचपन वाली कहानी, दो के साथ एक है तो एक के साथ कितना हो जाएगा, तो ट्वेंटी एट के साथ में कितना है भैया, सोलह है। ट्वेंटी एट के साथ में कितना है, देखो ना, ट्वेंटी एट के साथ में सोलह है, तो एक के साथ में कितनी ऑक्सीजन हो जाएगी, आठ। क्या बात समझ में आ गई? एक एन के साथ में एक ही तो ओ के साथ सोलह ही है, दो एन के साथ में तीन ऑक्सीजन है। तो एक बात बताओ यार, अड़तालीस के साथ देखो, अट्ठाईस के साथ अड़तालीस है तो चौदह के साथ कितना हो जाएगा, आधा कर दो, तो क्लियर है ना, अड़तालीस का आधा कर दो। यहाँ पर भी देखो, फिर देखो टू है के साथ फोर है तो एक के साथ फोर बाई टू कर दो, आधा कर दो, फिर कितना हो जाएगा ये, तो अट्ठाईस के साथ में कितना है चौसठ, तो एक के साथ में कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा थर्टी टू। जी सर, देखो दो एन के साथ में पांच है तो एक एन के साथ में भाई जितनी भी पांच है फाइव बाई टू कर दो, और तो क्या करोगे, ठीक है ना। चलिए बच्चों, तो अस्सी बट्टा दो कर दो, कितना आ गया चालीस। तो देखो ना, एक का रेशो हमने फिक्स कर दिया, दूसरे के रेशो को हमने चेंज कर दिया, वन रेशो तो two three four five, one two three four five.
बताओ बच्चों, क्या यहाँ तक आप क्लियर हैं? वापस समझा दिया मैंने। ये वाला क्लियर हो गया क्या ना? ये वाला क्लियर हो गया ना? एक को मैंने फिक्स किया तो एक को फिक्स तो करेंगे ना, यहाँ पर, यहाँ पर फिक्स नहीं था, या तो इसको एन टू ओ थ्री कर दो, फिर दिक्कत ही खत्म हो गई, सभी में दो दो एन है, फिर तो दिक्कत ही खत्म हो गई। लेकिन एन के साथ करना हो तो एक एन को फिक्स करना पड़ेगा, बाकी में जरूरत नहीं पड़ रही थी, इनमें जरूरत पड़ रही क्योंकि बाकी में सी ओ टू सी ओ थ्री में एक ही कार्बन थी, तो एक एन को फिक्स कर दिया और ये ऐसा देख लिया। एग्जाम्पल देखो, जिसको नहीं समझ में आया देखो, टू एन के साथ में कितनी ऑक्सीजन है, एक, मतलब दो इंटू चौदह के साथ में सोलह है, तो चौदह के साथ कितना हो जाएगा बच्चों, सोलह बट्टा दो, कितना आ गया ये, आया पल्ले पड़ा। जैसे देखो इसको करूं एन टू ओ फाइव को, सुनना एन टू ओ फाइव, ठीक है ना। कुल मिला के इसमें क्या बता दो मेरे को, दो एन के साथ में एन टू फाइव में क्या है, दो एन के साथ में पांच ओ है, तो एक एन के साथ में कितनी हो जाएगी बेटा, पांच इंटू ओ बट्टा टू। अब कर लो पांच इंटू, इस तरीके से निकाला है, ठीक है, डन हो गया, डन हो गया, ठीक है सर। तो कुल मिला के ये सारी चीजें आप ध्यान रख लेना, कर लोगे आराम से, ठीक है। कैसे निकाल रहा हूं, कैसे एक के रेशो में ले रहा हूं, ठीक है। तो इन रूल्स को थोड़ा सा ध्यान रख लेना, रूल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, जितने रूल्स पढ़ाए हैं वो सब बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आप चाहे कैसे भी एग्जाम्पल ले लो, एक्स वाई जेड कोई सा भी लो, बस दूसरा बनाओ तो एक सिंपल रेशियो में बनाना, ठीक है। चलिए आई होप बच्चों यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। तो जब नेक्स्ट टाइम मिलेंगे तो इसके आगे क्लास टॉपिक बचा हुआ stoichiometry रिलेशन, फिर उसकी बात करेंगे, ठीक है बच्चों। All the best.